तो चलिए शुरुवात करते हैं क्रूल सिटी पार्ट नाइम की जैसा कि आपने पिछले वस्वर्ट में देखा होता है कि जंग शीयून बहुत ये बुरी तरिके से गाहल हो रखा होता है और जो सफारी के आदमी होते हैं वो उसे मारने के लिए जा रहे होते हैं उसे टाइम उस बिल्डिंग में योंग मिन अपने टीम के साथ वहाँ पर पहुँच जाता है योंग मिन ऊपर की ओर जाता है और वहाँ पर सफारी के दो बाडी गाट को बुरी तरीके से पीटता है जिस रूम में सफारी होता है वहीं पर एक आदमी आता है और वो सफारी को बताता है कि यहाँ पर यंग मिन पहुच गया है पुलिस आफिसर की टीम के साथ सफारी शियून की और देखतर बोलता है कि अब तुम पुलिस का यूस कर रहे हो लेकिन तुम अगली बार नहीं बचोगे और यह गया कर वो वहाँ से चला जाता है शियून भी इसे मौकिया फादा उठाता है और वो पीछे वारे डोर से यूंसू के साथ वहाँ से चला जाता है फिर कुछ देर बाद यंगमी नहीं वहाँ पर पॉस्था रहा देखता है वह भाग का दूसर साथ जाता उस कार के सामने आता उस कार में बैटे होते हैं शियून और यंसू शियून की कार की हेडर जल रही होते है इस वैसे योंग मिन उसका फेस नहीं देख पाता लेकिन उस अपनी गन पॉंट कर रहे होती है कार की तरफ शियून अपनी कार नहीं रोकता और वो योंग मिन को टक कर मारने जा रहा है लेकिन योंग मिन सामने से हट जाता है आगे पहुच कर यूंग मिन से पूशा होता है कि तुम हमेशा यूंग मिन को जिन्दा की छोड़ देते हो अगर तुमने स्पीड और बढ़ा ही होती है तो फिर वो मर जाता क्या तुम्हें पता नहीं है कि यूंग मिन तुमारे पीछे है या फिर तुम गिल्टी महसूस कर रहे हो क्योंकि तुमने यूंग मिन की गल्फरेंट को मार दिया है इस बात का शियून कुछ भी जवाब नहीं देता है कुछी देर बाद लोनों घर पे पहुच जाते है यूंग सो शियून से बोड़ रहा होता है इस वैसे तुम भी दुबार अटैक करना होगा शियून हा कहता है फिर हॉंकिस से पूछ आ होता है कि तुम अब होलसेलर के बारे में क्या करोगे या तो तुम मुझे उनकी इंफोमेशन दे दो मैं सब को पकड़ लूँगा के तुम वाकिय में उनसे डील करने वाले हो तुम वैं उनसे डील करने के बजा इस वार में सोचन से ये कि तुम कैसे वुसान में प्रैक्टिस करना है कई आर प्रैक्टिस करने के बाद 100 मिन हत्कडीख फुलने में कामिया हो जाती है इधर शीओन यूंसुके साथ होतार वो डिंक कर रहा होता है, फिर वो यूंसु के बोलता है कि अगर तुम यहां से बाहर जाना चाते हो, तो फिर मैं तुमारी हल्प कर सकता हूँ, ताकि तुम यह बिजनस से दूर चले जाओ, यूंसु मना करता है रो कहता है कि मैंने चिश की शुरात करेती, इस वैसे मैं दूसरी और सफारी से मिलने के लिए बुसान का एक आदमी आता हुए उसके सामने एक सूटकेस में डर्क्स रख देता है। सफारी के पास में यूंसू भी होते है उसे बोर्ड ही होते है क्या तुम्हें लगता है कि जिनसू तुमसे डील करेगी। लगता है कि वो देखने वाला है कि ये डील कहां तक जाएगी जिन्सुक अपने होटल से बाहर जा रही होती है और वहाँ पर शियून होता है उसे जाते वो देख लेता है जिन्सुक के जाने के बाद पीछा वाले डोर से शियून भी वहाँ से जा रहा होता है तब ही उसे वहाँ पर सोमिन दिख जाती है सोमिन शियून को देखकर मुस्कान ले जाती है रो बोर रही होती है तुम काफी कूल लग रहे हो क्या तुम इसी होटल से बाहर आ रहे हो तुम यहाँ पर किसके साथ आयो फिर शियून बोर रहा होता है कि मैं यहाँ पर ड्रिंक करने के लिए आया था सोमिन कहरी होती है कि तुम्हें मुझे बताना चाहिए था क्योंकि मेरी फ्रेंड भी यहाँ पर है मतलब मैं उसे अत्ती क्लोस तो नहीं हूँ तब ही शियून उसकी बीच में बात काड़ देदा और बोलता है कि मैं समझ गया हूँ और यह कहकर वो चला जाता है सोमिन गुस्से में अपने रूम में जाते हैं रो बोर रही होती है कि वो क्या समझ गया है अगली सुबह यूंग में जेल में सकेल से मिलने के जाता है वो उससे भूर रहा होता है कि जो तुम्हारा अडॉर्नी है वो तुम्हारे सारे शेर्स बेच रहा है लेकिन पैसा तुम्हारा अकाउंट में नहीं आ रहा है उसके अलावा तुम्हारे कई और गांड हैं जिनमें की बहुत सारा पैसा है लेकिन इंटरस्टिंग बात यह है कि तुमने अपने आपको पुलिस के हवाले कर दिया है शायद किसी गैंग के मेंबर यह चाहते हैं कि तुम डॉक्टर के बेटे को एक्सपोस करो तुम्हारे थ्रू और पुलिस उसके पीछे जाए शायद वो ऐसा इसलिए करना चाहते है क्योंकि डॉक्टर का बेटा बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया है अपनी पावर में और वो और्गनेशन के खिलाफ जाना चाहता है इस वैसे डॉक्टर के बेटे को रासे जटाने के लिए उन्होंने तुम्हें मजबूर किया कि तुम अपने आपको पुलिस के हवाले कर दो स्केल हज़न लगातर हो बोर रहा होता है कि तुम स्टोरी बहुत ही अच्छी बनाते हो यंग बिन पूश रहा होता है कि ड्रक्स कहां से आने वाले है स्केल बोर रहा होता है कि तुम में लग रहा है कि मैं ये सब लोल्टी वैसे कर रहा हूँ लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है हमारे वर्ड में लोल्टी एक्जिस्ट ही नहीं करती है हम सब एक दूसरे के एनिमे हैं और हम किसी तरीके से सरवाइव करना चाहते हैं जिसके पास पावर होती है हम मारने की हम उसके सामने ओबेडियन्ट होते हैं और उसकी बाते हैं क्या तुम्हार पावर है कि तुम मुझे मार सको और रही ड्रक्स की बात कभी कवारो चाइना से सप्लाई होते हैं या फिर थाइलेंड से और भी कई जगे हैं लेकिन मुझे याद नहीं है अगर तुम और भी टीप जाने कोशिश करोगे तो फिर तुम्हारे फ्रेंड मारे जाएंगे शयाद अक्रा नमट तुम्हारा भी हो सकता है तब यौंग मिन गुस्सें मैं आटा है और तो कौलर पकड़ के बोल रहा हुता है क्या तुम्हारे पीछे पुसान और्क्नाइजिशन है स्केल हसन लाग रहा होता है कि तुम कौन से पुसान की बात कर रहे हो योंग मिन गुसम बोर रहा होता है कि तुम चिंता मत करूबा उन सब को पकड़ लूँ और ये कहकर वो चला जाता है कुस देर भाद योंग मिन गुसम बोर रहा होता है कि तुमने जिन्सु को कैसे जाने दिया प्रोजिकुर्टर गुसम बोर रहा होता है कि हमें जिन्सु के खिलाव कोई भी आविडिनस नहीं मिला इस वैसे हमने उसे छोड़ दिया योंग मिन बोड़ रहा होता है कि तुमने डॉक्टर के बेटे से रिश्वत ली है प्रोजिगूर्टर गुसे मैंतर बोड़ रहा होता है कि तुम कैसी बात करे हो फिर इसके बाद योंग मिन कुछ भी नहीं बोलता और वहाँ से चला जाता है जब वो वहाँ से जा रहा होता है तब ही योग मिन को एक female prosecutor देख लेती जो कि उसकी friend होती है फिर उसके साथ एक cafe में जाता है female prosecutor योग मिन से बोड़ रही होती है कि मेरे पास डॉंग के कंस्रेशन के बारे में जाता इफूर्मेशन नहीं है लेकिन तुमारी help कर सकती है reporter चाह योजो तुमें बहुत जाता है उसके father politician है तुमें उसके साथ collaborate करना चाहिए तब ही वहाँ पर reporter चाह योजो पहुच जाती है फिर prosecutor पहुच जाती है reporter चाह योजो लगातार बात कर रही होते इस वैसे परिशान होकर योग मिन वाँसे जा रहा होता है तब ही reporter कहती है कि मेरे पस डॉंगे करश्चन के बारे में फर्मेशन है ।ब ही योग मिन बैठ जाता है फिर reporter बोड़ रहتي है कि तुमें मैसा ड्र मिन वहां से चली जाती है फिर वो दोनों ड्रिंक करते हैं और रिपोर्टर चाह हो जो योंग मिन को डॉंग के सटेशन के बारे में बताती है कुछ ही तिएर बार रिपोर्टर चाह हो जो बहुतने बहुत जाए इस वैसे गहर तक छोड़ने के लिए जाता है उसे घर कि आज के दिन क्या हुआ है सोमिन कुछ भी नहीं बोलते और वहाँ से चली जाती है फिर सोमिन अपने होटल रूम में जाती है जो कि इसे जिनसुक ने दिया होता है कुछ ही देर बाद वहाँ पर जिनसुक भी पहुच जाती है वो दोनों ट्रिंक कर रहे होते है सोमिन जिनसुक से पूछ रहे होते है क्या तुम परिशान हो जिनसुक हा कहते है फिर सोमिन कह रहे होते है कि तुम आज कल अपने लवर से नहीं मिलती हो जिनसुक कह रहे होते है कि वो बहुत जादा बिजी है फिर जिंसू उससे पूछती है क्या तुम्हार कोई बाइफरेंड नहीं है सोमिन बता रही होती है कि मैं एक लड़कों पसंद करती हूँ लेकिन वो मुझे पसंद नहीं करता है फिर वो कुछ भी नहीं बोलते है और वो ड्रिंक करने लग जाते हैं अगली सुबह योंग मिन होस्पिटर जाता है अपने भाई से मिलने के लिए लेकिन वहाँ पर उसके फादर आए हुए होते हैं फिर वो अपने फादर के साथ बैठतर उन से पूछ रहा होता है कि आपने मेरी प्रोवेशन को फोर्स क्यूं किया है योंग मिन के फादर बोल रहे होते हैं कि तुम्हें मुझे थैंक्यू बोलना चाहिए तुमने अपने कली को गोली मारे दी और तुम इतनी असानी से बच गए ये कहकर वो चले जाता है और उनके जाने के बाद फिर योंग मिन अपने भाई के पास आता है उसे बात करने लग जाता है कुछ देर बात करने के बाद योंग मिन मिन होंकी से मिलने के लिए जाता है और उसे बोल रहा होता है कि शायद प्रोजिक्योटर आगम सा डॉक्टर के बेटे को जानता है तब ही उन्होंने जिनसुक को छोड़ दिया है मिन होंकी बोल रहा होता है शायद अपोजित हो इस वैसे उन्होंने जिंसुक को छोड़ा हो ताकि वो डॉक्टर के बेटे को पकड़ सके तब ही योंग मिन के पास सो मिन का कॉल आता है रो वो कॉल पिक करने के लिए बाहर जाता है कॉल पिक करते ही सोमिन उससे बूर रही होती है कि आज का मौसम काफी अच्छा है फिर योंग मिन कुछ से में बूर रहा होता है क्या तुमने ये चीज़ रिपोर्ट करने ही कॉल किया है अगर तुम्हरा पस कोई और बात नहीं बताने को तो फिर मैं कॉल कर रहा हूँ क्योंकि मैं एक मेर्टिंग में हूँ सोमिन उससे सौरी बोलती है रात के लिए फिर वो कॉल कर देता है फिर वो व्याख कि यौने फ़में अपिस में जाता है और दुबारा बात करने लग जाता है इद्दस सोमिन अपने रूम में बौर हो रही होती है इस वैसे वो अपनी फ्रैंड को कॉल कणरती है लेकिन वो भी बहुत जाएधा बिजी होती है फिर वो आखिर में Shion को call करती है और इसने Shion का नाम सेब कर रखा होता है पुरो रो जिस टाइम पे वो call करती है Shion उस टाइम पर pull-ups कर रहा होता है उसका phone कहीं दूर रखा होता है जब तक वो phone को pick करने जा रहा होता है तब तब call कर जाती है फिर शियून नाम पढ़ता है और उसे याद आता है कि ये नमबर उसके फोन में सोमिन नहीं सेफ किया था सोमिन उदास वोकर पने बैट बैटी होती है तब उसके फोन पे कॉल आता है और वो कॉल कर रहा होता है शियून ने सोमिन कॉल पेक करते हैं लेकिन शोमिन कुछ भी नहीं बोल रहा होता फिर सोमिन उसे बोल रही होता है कि अगर तुमने कॉल करा तो उपर तुम्हें कुछ बोलना चाहिए शियोन कुछ भी नहीं बोलता और सोमिन उसे रात को ड्रिंक के लिए इन्वाइट करती है एक रेस्टनोंट में रात को सोमिन उसी रेस्टनोंट वेट कर रही होती है और कुछी देर बाद वहाँ पर शियोन पहुच जाता है शियोन को देखते ही सोमिन खुश जाते है रो बोर्ड ही होती है तुम वाकई में आ गए फिर वो ड्रिंक करना स्टार्ट करते है रो बॉटल खतम करते है रो शियोन से बोर्ड ही होती है कि तुम क्यों ड्रिंक कर रहे हो शियोन बोर रहा होता है कि मैं स्टेंजर के साथ ड्रिंक नहीं करता हूँ सोमिन कह रहे ही होती है कि तुम कैसी बात करे हो तुमने मझे कॉल कर यहाँ पर बुलाया और तुम ऐसे एक्ट करे हो कि तुम मझे जानते भी नहीं हो शियोन कहरा होता है कि तुमने मझे कॉल करके यहांब पपलाया ना कि मैंने सोमिन बोड़ रहा होता है जो भी बात हो लेकिन एंड डिजर्ट मैटर करता है जो भी है तुम यहांपर आता हो गई हो ये सुनकर शियोन मुस्करानी लग जाता है फिर सोमिन शियुन के और देखतर उससे बोड़ रहा होते है कि मैं काफी बदल गई हूँ शियुन उसके और देखतर बोड़ रहा होता है कि तुम बिल्कुल भी नहीं बदली हो तुम पहले की तरह हो सोमिन खुश जाती रूशियून से पूश होती है कि तुमारा क्या नाम है फिर शोमिन सोमिन को पास बजातार उससे बोड़ रहा होता है कि मेरा नाम एक national secret है सोमिन बोड़ रही होती है कि यह बहुती बुराना जोग हो गया और यह काफी weak भी धा सोमिन अपना फोन निकालती और शियून को नाम चेंज करती है तो उसे दिखा कर बूर रही होती है कि मैंने तुमारा नाम चेंज कर दिया मिस्टर गैंक्स्टर तुम हमेशा ही हर्ट होते रहते हो मुझे अभी भी याद है जा तुम पहली बार मिलेते तुमने मुझे से बोला था कि तुम्हें साइड नहीं आना चाहिए फिर उसे हलका सा पुश करती है और बूर रही होती है कि अब तो मैं साइड आ गई हूँ अचानक से शिन सूमन को अपने करीब लाता है और वो से किस कर लेता है तो दोस्तों यहीं कदम होता है यह पार्ट